नमस्कार दोस्तों नासा की दस ऐसी खोजें जिनके बारे में आपने शायद ज्यादा नहीं सुना होगा तो वीडियो को अंत तक देखिए क्योंकि यह सफर बहुत ही रुमान्चक होने बाला है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे अनुरोध है कि अगर आपको हमारा कंटेंट जरा भी अच्छा लगे, तो कृपिया हमारे चैनल ग्यान से रियलिटी को लाइक और सब्सक्राइब करें। यह हमें प्रोथ साहित करेगा और भी अच्छे कंटेंट के लिए। एक, नासा की केपलर स्पेस टेलिसकोप ने एक क्रांती ला दी, जब उसने हमारी आकाश गंगा के बाहर 4000 से ज्यादा एक्सो प्लैनेट्स की खोज की, इन ग्रहों में से कुछ, प्रिथवी जैसे, रहने लायक हो सकते हैं। कलपना कीजिए, कहीं दूर हमारी तरह ही जीवन हो सकता है। केपलर की ये खोजें, ब्रह्मांड में हमारे अस्तित्व को फिर से परिभाशित कर सकती हैं। दो, ब्लैक होल, यानि अंतरिक्ष के सबसे रहस्यमय और खतरनाक स्थान। 2019 में, नासा के सहयोग से इवेंट होराइजन टेलिसकोप ने पहली बार एक ब्लैक होल की तस्वीर खींची। ये तस्वीर हमें दिखाती है कि ब्रह्मांड में हमारी समझ कितनी सीमित थी और अब हम कितना सीख रहे हैं। 3. क्या आप जानते हैं कि ब्रहस्पती पर एक ऐसा तूफान चल रहा है जो 350 साल से भी ज्यादा पुराना है? इसे ग्रेट रेट स्पॉट कहते हैं। नासा के जूनो मिशन ने इस विशाल तूफान के बारे में जानकारी इकठा की। यह तूफान इतना बड़ा है कि इसमें तीन प्रिथ्वी समा सकती हैं। 4. मंगल ग्रह पर जीवन की संभावना तब और बढ़ गई जब नासा ने वहाँ पानी की खोज की। 2015 में नासा ने पुष्टी की कि मंगल की सतह पर तरल पानी के निशान है। इसका मतलब यह हो सकता है कि मंगल पर सूक्ष्म जीव जैसे जीवन हो सकता है या कभी था। 5. पृत्वी के चारों और दो अद्रिश्य रिंग्स हैं जिन्हें वैन एलन रेडियेशन बेल्ट्स कहते हैं। इन्हें नासा ने उननीस सौ अठावन में खोजा। यह बेल्ट्स हमें ब्रमांड से आने वाले खतरनाक रेडियेशन से बचाती है। अगर यह नहों तो हबल डीप फील्ड इमेज ने दिखाया कि एक छोटे से क्षेत्र में भी लाखों आकाश गंगाएं मौजूद हैं। हर आकाश गंगा में अर्बों तारे और ग्रह हो सकते हैं। यह हमें ब्रहमांड की विशालता का एहसास कराता है। आठ नासा के कसीनी मिशन ने शनी ग्रह और उसकी अंगूठियों के बारे में गहराई से जानकारी दी। इसने शनी के चंद्रमा एंसिलडूस पर बर्फ के नीचे छिपे महासागरों की खोज की। यह महासागर जीवन की संभावना के लिए सबसे बड़ा संकेत हो सकता है 9. Voyager 1 मानव निर्मित पहला यान जिसने हमारे सौर मंडल को छोड़ दिया। यह अब इंटरस्टेलर स्पेस में प्रवेश कर चुका है। 10. नासा के नितरित्व में बना अंतरराश्ट्रिय अंतरिक्ष स्टेशन ISS मानवता की एक अध्भुत उपलब्धी है। यह विज्ञान, अंतरिक्ष तकनीक और अंतरराश्ट्रिय सहयोग का प्रतीग है। यहां हर दिन वैज्ञानिक ब्रह्मांड और हमारे जीवन के बार सकती है। ब्रह्मांड जितना विशाल है उतनी ही हमारी खोज भी होनी चाहिए। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल ग्यान से रियलिटी को सब्सक्राइब करें और वीडियो लाइक और शेयर करें और कमेंट में बताएं नासा की कौन सी खोज ने आ अतना खयाल रखिये खुश रहिए धन्यवाद